ए स्था तो आप नि डूक ए ए और आए असलाम उलेकूं फ्रेंट्स वेलकल माइ चैनल रिज्मा ऐखान रैसिपीई एंड व्लॉक और आप सब लोग कैसे हैं उमीद कर थिए उन से यह अप सब लोग खेरिये से होगे और अलहम दर Baptist इल्हार avis से हम लोग भी सब खरी उसे हैं तो फ्रेंट से मैं आज लेकर रही हूं फिर से एक और रेसे पी व्रत स्पेशल रेसे जो के बहुत चटपट से बन जाएगी पांच मिट में आप इसको बना लोगे हेल्दी है टेस्टी है और कुछ आज इसको हम चटपटा बनाएंगे तो आ इसी तरह से बनाना पसंद करेंगे इंशाला सबको पसंद आएगी आपके घर में तो आप इसको जरूर ट्राइ किजेगा बस आपसे इतनी रिक्वेस्ट है रेसिपी पूरी देखेगा इंशाला आपको कुछ नहीं सीखने को जरूर मिलेगा तो चली बिसमिल्ला रमानी र छी jó से पांच मैंने हरी मिटा जाएबा एक दौ बारिक काट-करन करें और डो प्रेंट इसके बाद हम चेपर आलू करना टो पर मैंने च्ची से कहां जिसका दो आलू लेकर तो छोटे साइस के दो ले जिनको मै कजिए कौस्ट में छोट्री प्यू अप्समें पर लिए काक अगर आप चाहें तो बॉइल डालू भी यहां पर यूज कर सकते हैं मगर थोड़े चोटे साइस के हैं तो बहुत ही जल्दी दो मिनिट में जो है अच्छे से सॉफ्ट होगे ते गल गए ते अच्छे से मिक्स कर लेंगे आलू के साथ और आप जितने कॉंटिटी में बना र लेंगे टेमाटर बिलकु सॉफ्ट हो गये जो हैं जो एकडम मिल गए है आपसमें था तो बस इस टाइम पर यहां पर पानी डालना ला पर बहुत है नहीं टालन है कि हमारे जो आलू है वह अच्छे से गल जाए तो यहां पर आदा का पानी दाल दिया है और भी दो मिनिट तक ऐसे ही डग कर पकाऊंगे बीच बीच में आप जैक कर सकते हैं पानी ना जाए अगर कम है पानी लगना जाए और लो फ्लेम पर आप इसको पकाएं तब यह बीच में देखे कोल कर बता रही हूं आपको तो देखे बहुत चोटे-चोटे क्यूप में मैंने आलू को काटा ले लिया है तो फ्रेंट्स मैंने एक कटोरी साबुदाना जिसको मैंने सुभा में ही भीगो कर रख दिया था लगबग इसको पांच घंटे हो गए भीगते हुए तो अच्छे से साबुदाना भीग किया है और यह थोड़ा सा इसका जो साइज है वो डबल हो गया है तो ज सिर्मिक्स कर लिया है और यहां पर में ले रही हुँ लगभग पंद्रा सि 20 मैंने यहां पर मक्हाने ले लिया है तो इस रेसिपी में में घ्यान कर दिया है और मैंहें कूछ रख और और अधर करोंगे लिगर जो लोग वुरत में हैं जो B शीफ़ाद नहीं खाते हो आप कर सकते हैं अगर नहीं किता है है था करण सकते हैं तो हर गाधनियद को आप सकते हैं अगर खाध के कृण्स को डाल से देक्ने में यह» तुüber कर लिए श्यक्तлек न भूल गई हूँ पता नी क्लिप जो है वो नहीं मैं सेफ कर पाई हूँ तो मैंने इस टाइम पर यहाँ पर पानी के साथ नमक भी आड़ किया है तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो भी आप नमक खाते हो बरत में वो आप आड़ कर सकते हैं ढखकर बस आप इसको आप बना के जरूर खाएगा साब दाने की और आप जो भी अलग अलग तरीके की बनाते हैं वो सब भूल जाएंगे इतनी जादा टेस्टी और अमेजिंग लगती है आपको वरत में मजा ही आ जाएगा खाने में और आपको अगर भूक लगी तो आप इसको बनाईएगा इ जिसमें हमने पीनट यानि के मूमफरी डाली है उसका जो करंच है वो बहुत ही जादा यम्मी लग रहा था साबुदान एकदम सॉफ्ट हो गया है बहुत ही मज़े की माशालला बनकर तयार हुई है मुझे भी यकीन निवा कि इसको मैंने बनाया है तो इतनी जादा जबाब बनी है हारी दनी इसे गानिश करेंगे और बस हमारी जो साबुदाने की खिचडी है एक तम चटपटी तीकी सी बनकर रेडी हो गई है तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राइ करें और इंशालला आपको पसंद आएगी आप अपने वाट्सप इंस्टाग्राम और पर आपने फ्रेंट्स को इसको शेयर कर सकते हैं वरत पर वो भी बना कर इंशालला इसको खाएंगे तो उनको भी मज़ा आ जाएगा फ्रेंड्स यहां पर हमारी जो रेसिपी है वो तैयार है वस आपसे इतनी ही कहना चाहूंगी फ्रेंड्स अकर हमारी आज की साबुदान होगोड़े आज इने फरेंगे तो मुझे जो टेस्त लगा है वो है लगा है पीनट्स के यह अनके मौमफली का जो करांचनक खाते टाम बहुत ही मजे का लग रहा है असे मैं आ बहुं से किसी अच्छे रेस्टोरेंट्स को मंगा यह है इतनी जादा यमी बनी है तो मेरी ब जब मैंने बतायाएं के मैं साबु-दाने-खिछड़ी को बनाने इस असमा बनाइं पसंद आया यहां है। अच्छी सी रेसिपी नोगानु है थे bills